तो आज के वीडियो में हम इस पंखे कूलर में कनवर्ट करेंगे क्योंकि अभी लॉकडाउन का टाइम चल रहा है और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास कूलर या एसी खराग हो गया है तो इसको एकदम सिंपल तरीके से हम कूलर में कनवर्ट करेंगे अच्छी थंडी हो आजेगा तो प्लान कुछ ऐसा है कि हम यहां पर पानी के पाइप लगाएंगे उसमें चोटी-चोटी फोल करेंगे और उन छेदों के ऊपर धागा बान देंगे और यहां नीचे एक बकेट रखेंगे इसमें टुलू होगा टुलू को गरनेक्से पाइप से करेंगे और यहां पर टूटे थे सब्सक्राइप तो यहां पर हमने पाइप को काट लिया है कि जिस तरह से एक पीस ये पीस अब हम इनका कनेक्शन करेंगे उसके लिए हम सिंपल इस्टी का यूज करेंगे इस इस साइट की है नहीं हमारे पास तो हम इसको यहां पर बागी इस पेस में घुलू भर देंगे यहां पर विज़ नहीं है हमारे पास है को तो कनेक्शन कर दिया है और रड़ी अभी मजबूत लग रहा है उसके अलावा हमने इसको यहां से बंद गिया है ताकि पानी यहां बाहर निकले और इस साइड भॉय किया है इसको बंद गरना के लिए कि अब आपर गलू भर दी है अब बना लिये हैं और अब हम इसको पंख्य पर लगा गर देखेंगे यह तुल्लू चे इसका कनेक्शिन सबसे लास्ट में करेंगे चलिए इसको पंख्य पर लगा के देखते हैं मेजर मेंट देखते हैं ठीक है कि ने ओके कि अब हम इसको बाइंडिंग बायर की घल्प से बांदेगे यहां अब हम यहां पर धागा बानेगे हर इक छेट पर एक धागा बानेगे होगा यह कि इसमें सी पानी बाहर निकलेगा इसको फॉल्व करते हुए वापस बकेट में आएगा इससे हमारा पानी इधर उदर नहीं पहलेगा ओके तो यहां पर हमने इनको लगा दिया है और अब हम इसका कनेक्शन तुल्लू चे करेंगे अपने तो हमारा पंखा बन गया है देखने में इसी भूत जैसा लग रहा है चोडालन जैसा चलो वापस को चला के देखते हैं अई तुल्लू लगा दिया है और यह वकेट है इसके इंदर पानी डाला है तो आपको एक बार इसकी फिर से बरकेंग बता देता हूं मैं तो चलिए अब इसको चला के देखते हैं हवा तो दे रहा है ठंडी ठंडी अब हम इसका टेमपरेटर ना पेगे कि आती बहार और यहां पर इतना अंतर है हवा में हवा की टेमपरेटर में अब बहार का टेमपरेटर है और अब आप यहां का टेमपरेटर देखिये यहां पर यह हवा भी ठीक दे रहा है ऐसा नहीं एगिन के वज़े से हवा रूप रही है तो अगर आपको हमारा यह लॉजिक अच्छा लगा है चोडल वाले पंखेटा क्यों को लाइक करो और यहां को सब्स्क्राइब करो मिल दे अंगे वीडियो में तक एले बाइ-बाइ मिल दे वीडियो